नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है देवगुरु बृहस्पति का धनु राशि में प्रवेश और उसका प्रभाव धनु लगन व धनु राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा। देवगुरु बृहस्पति 11 अक्टूबर दो से वृश्चिक राशि में विद्यमान थे, जो कि धनु लगन के बारहवें घर में आती है। अब देवगुरु बृहस्पति 5 नवंबर 2019 से धनु राशि में प्रवेश करेंगे, आपके लगन पर आ जाएँगे और वहाँ पर वो सितंबर 2020 तक रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति जब लगन में प्रवेश करेंगे आपके धनु राशि में तो वहाँ ऑलरेडी विद्यमान होंगे शनि महाराज और उनकी केतु के साथ युति होगी। अब हम इस वीडियो में विचार करेंगे कि देवगुरु बृहस्पति का धनु राशि में प्रवेश धनु लगन के जातकों को क्या लाभ देगा। सबसे पहले हम जानें कि गुरु हैं क्या। गुरु हैं कारक बुद्धि व धन के। गुरु को बुद्धि का कारक माना जाता है। अगर आपकी कुंडली में गुरु की पोजीशन अच्छी होती है तो आप एक बुद्धिमान जातक हैं, बशर्ते गुरु आपकी कुंडली में लगन में भी और नवांश कुंडली में भी अच्छा होता है। और जब आदमी की बुद्धि अच्छी होती है तो हमेशा प्लानिंग करके चलता है, वो जल्दबाजी में कोई काम नहीं करता। वो जो भी काम करता है वर्तमान के, वो ये सोच के करता है उसका फ्यूचर में क्या इफेक्ट होगा। तो बुद्धिमान जातक लाइफ में सारे काम प्लानिंग से करता है, इसलिए हमेशा उसकी प्लानिंग सफल होती है। एक तो गुरु देते हैं आपको बुद्धि। बुद्धि देने का मतलब है कि सही निर्णय करने की क्षमता, कि कौन सा काम कब करना है, कौन सी बात कब बोलनी है, कि किसी को अपना मित्र बनाना है, ये सब जानकारी आपको गुरु देता है। और दूसरा कारक है गुरु जो है ज्ञान का कारक, उसका कारक है धन का। गुरु जो है दूसरे भाव का कारक है, पांचवें भाव का कारक है, नौवें भाव का कारक है और ग्यारहवें भाव का कारक है। दूसरा भाव है धन का, हमारे पास धन कितना होगा इसका कारक भी गुरु है। हमारे पास विद्या बुद्धि होगी, संतान कितनी होगी, इसका कारक भी गुरु है। हमारा भाग्य कैसा होगा, इसका कारक भी गुरु है। और हमारे पास लगातार इनकम कैसी होगी, इसका कारक भी गुरु है। इसलिए आपकी कुंडली में अगर गुरु की पोजीशन आपके लगन में या नवांश में अच्छी होती है तो आपको धन अवश्य आता है और आपको जीवन में कभी धन की कमी नहीं रहती। इन दो चीज़ों के मेन कारक ऐसे ग्रह जो बुद्धि व धन के कारक हैं, वो धनु लगन में प्रवेश कर रहे हैं। धनु लगन व धनु राशि में अभी अक्टूबर 2018 से वो यहाँ पर विराजमान थे वृश्चिक राशि में, अब 5 नवंबर 19 से आपके लगन में विराजमान हो जाएँगे, वहाँ सितंबर 2020 तक रहेंगे। इसका इफेक्ट धनु लगन व धनु राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा, तो सबसे पहले देखें कि धनु लगन में गुरु की भूमिका क्या है। गुरु आपका लग्नेश है, लग्नेश यानी लगन का स्वामी। आपकी हेल्थ कैसी होगी लाइफ में, अगर आपकी हेल्थ अच्छी होती है तो आप लाइफ में सारे काम कर सकते हैं, आपकी सोच भी पॉजिटिव होती है, आप में क्षमता होती है अधिक से अधिक मेहनत करने की। और दूसरे गुरु कारक हैं चौथे भाव के। चौथे भाव से विचार करते हैं मन में सुख संतोष का, संपत्ति का, माता के स्वास्थ्य का, जीवन में भौतिक सुविधाओं का, विद्यार्थी वर्ग के लिए शिक्षा का।
अब जब गुरु इन दो महत्वपूर्ण भावों के स्वामी होकर अपनी स्वराशि में विद्यमान होंगे तो धनु लगन व धनु राशि के जातकों के लिए बड़ा ही अद्भुत और खुशगवार समय है। ये समय ऐसा है जब उनका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और अब वो जितने भी काम कर पाएँगे उसको सही ढंग से प्लानिंग करेंगे। लग्नेश द्वादश में बैठा था, जिसके कारण कई बार गुस्सा आ रहा था, गुस्से की मात्रा उनकी कम होगी। समाज में उनके काम को रिकग्निशन मिलेगा। ये समय ऐसा है कि आप काम करेंगे, आपकी मान सम्मान व प्रतिष्ठा बढ़ेगी। और धनु लगन व धनु राशि के जातक जो कि विवाह योग्य हैं, उनके लिए विवाह का समय आ गया। देवगुरु बृहस्पति यहाँ प्रवेश करेंगे धनु राशि में और यहाँ पर धनु राशि में ऑलरेडी शनि महाराज विद्यमान है केतु के साथ। तो गुरु व शनि की ये युति रहेगी 5 नवंबर 2019 से 23 जनवरी 2020 तक। तो 5 नवंबर 2019 से 23 जनवरी 2020 तक का समय जो है वो धनु राशि व धनु लगन के जातकों के लिए विवाह का है। ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है कि अगर गुरु व शनि किसी एक भाव से संबंध रखते हैं, अब गुरु व शनि दोनों आपके लगन पे विराजेंगे और उन दोनों की दृष्टि आपके सप्तम भाव पर होगी। अगर गुरु व शनि किसी एक भाव से संबंध रखते हैं तो उसे भाव से संबंधित घटना घटती है। इसको डॉक्टर के एन राव द्वारा प्रतिपादित धोरा गोचर की पद्धति कहा जाता है। तो धोरे गोचर पूरा हो रहा है धनु लगन व धनु राशि के जातकों पर। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके सप्तम भाव पर और शनि महाराज की भी दृष्टि सप्तम भाव पर। ये आपका विवाह का समय आ गया, जो विवाह का पहला योग बन रहा है 5 नवंबर 2019 से 23 जनवरी 2020 तक। आगे चलकर जो मई जून के महीने में, जून जुलाई के महीने, मई जून के महीने में गुरु व शनि वक्री होंगे, तब दोबारा आपकी विवाह का अवसर आएगा। साथ ही देवगुरु की दृष्टियाँ देखिए कितनी शुभ रहेंगी। देवगुरु आपके पंचम भाव को दृष्टि देंगे, विद्या बुद्धि व संतान आपके सप्तम भाव को दृष्टि देंगे और आपके भाग्य भाव को दृष्टि देंगे। देवगुरु की दृष्टि आपके सप्तम भाव पर पड़ेगी, आपके दाम्पत्य जीवन से संबंधित प्रॉब्लम सॉल्व होंगी। पति पत्नी में कोई विवाद चल रहा था, विवाद खत्म होगा, आपका एक सुखी दाम्पत्य जीवन होगा। पारिवारिक जीवन के कारक स्वराशि के विद्यमान हैं, परिवार का समय बहुत अच्छा निकलेगा, परिवार में सुख सुविधाएँ आएँगी, आपके घर में कई तरह के मांगलिक कार्य होंगे, आप परिवार के सदस्यों के साथ यात्रा पर जाएँगे। जो माता पिता संतान के लिए विचार कर रहे थे वो उनको जो है 5 नवंबर 2019 से सितंबर 2020 तक संतान का सुख मिल सकता है। आप जो कंसेप्शन के लिए ट्राई कर रहे थे उनके कंसेप्शन का समय आ गया। विद्यार्थी वर्ग के लिए पढ़ाई का बड़ा उत्तम समय है। विद्या के कारक चतुर्थेश आपके लगन में विराजमान है। आप पढ़िए, आपका पढ़ने में मन लगेगा। आपको पढ़ाई में किसी का सहयोग व सहायता चाहिए, वो सहायता भी आपको मिलेगी।
सप्तम भाव पर गुरु की दृष्टि इस बात का संकेत दे रही है कि व्यापारी वर्ग इस समय चाहे तो व्यापार में नई शुरुआत कर सकता है। गुरु धन के भी कारक हैं, गुरु जब मजबूत होंगे तो आपको इन्वेस्टमेंट के लिए आपको पैसा भी मिलेगा। पंचम भाव पर गुरु की दृष्टि इस बात का संकेत दे रही है कि धनु लगन व धनु राशि के ऐसे जातक जो कला व साहित्य से जुड़े हैं, अभिनय से हैं, रंगमंच से हैं, मीडिया से हैं, पत्रकारिता से हैं, लेखन क्षेत्र से हैं, उनके लिए बड़ा अद्भुत समय है। उनकी कला में निखार आएगा और उनके कार्य बड़े उत्तम कार्य लोगों के सामने आएंगे। धनु लगन व धनु राशि के जातकों के लिए समय है महत्वपूर्ण काम करने का, क्योंकि आपको मिल रहा है भाग्य का पूरा साथ, आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी और यह समय ऐसा है कि लोग आपके काम को सराहेंगे। आप किसी भी काम को बहुत कॉन्फिडेंस से करेंगे, आप बिल्कुल सही सोच रखेंगे, आप सही तरह की प्लानिंग करेंगे और आप देखेंगे कि आपके काम जो पिछले कुछ समय से इधर उधर जा रहे थे वो सही तरह की प्लानिंग से आपके काम सही ढंग से होने लगेंगे। आपके घर में बड़ा मांगलिक वातावरण रहेगा, कई तरह के धार्मिक कार्यों का आयोजन होगा। तो इस प्रकार धनु लगन व धनु राशि के जातकों के लिए गुरु का धनु राशि में प्रवेश बड़ा ही अद्भुत सहयोग बनकर आया है। देव गुरु बृहस्पति आपके लगन में विराजेंगे, घर में सुख सुविधा बढ़ेगी, आपके लगन पर सुख संतोष का कारक, आपको नींद अच्छी आएगी, आपकी सोच पॉजिटिव होगी। आप मन में जो बेचैनी थी कि गुरु आपके बारहवें घर में चल रहे थे, जब गुरु बारहवें घर में चलते हैं तो पितृदोष का इफेक्ट देते हैं, जिसके कारण काम में बाधाएं आती हैं, पर अब गुरु आपके लगन में आ जाएंगे तो आप एक अच्छा रिलीफ महसूस करेंगे, आपको एक अच्छी पॉजिटिव फीलिंग आएगी, आपके मन में सुख संतोष बढ़ेगा। आप इस समय ऐसा है 5 नवंबर 2019 से सितंबर 2020 के समय कि आप घर में कुछ प्लानिंग कर सकते हैं, कोई मकान में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई नई गाड़ी ले सकते हैं, परिवार के संग यात्राओं पर जा सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी समय बड़ा उत्तम है। तो इस प्रकार धनु लगन व धनु राशि के जातकों के लिए समय कुछ काम करने का है, वो काम करें और तेजी से उनके कामों को गति मिलेगी। कामों की गति जो धीमी हो गई थी वो कामों की गति उनकी निश्चित रूप से बढ़ेगी। इस प्रकार दर्शकों मेरा ये वीडियो था धनु लगन व धनु राशि के जातकों के लिए। इसके साथ ही दर्शकों अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।